क्या हुआ? उतारोगे? सचमुच?
वो लोग का मदद करेगा सर बाद में सर।
नहीं, इसका ये मिल जाएगा तुम लोगों को। आज एक काम करोगे, आज जेरोक्स ले लोगे,
चलो बंद करो सब कोई।
ठीक है? आज लोगे जेरोक्स? आज ले लेना, आज ले लेना।
नहीं पैसा लगेगा सर ना जेरॉक्स का।
कैट हाँ पैसा तो लगेगा जेरोक्स का।
हाँ तो उसलिए सर बोलते हैं हम उतर लेंगे सर। नहीं।
तो उतार भी अभी कहाँ, ये ये चीजें मैं, मैं यहाँ सिर्फ समझाऊँगा, लिखाऊँगा कुछ नहीं। लिखाने का काम लिख चुका हूँ मैं, ठीक है? उनको तुम लोग को दे दूँगा, उसको कॉपी में तुम लोग उतार लोगे। समझ में आई बात?
किसको सर?
हम्म? जो नोट मिलेगा, जो भी चीजें मैं यहाँ पढ़ाता हूँ, ठीक है, उन सब का नोट ले लेना है, ठीक है? क्योंकि बिना नोट का कैसे क्या पढ़ोगे, कुछ पढ़ पाओगे? नोट में जो भी चीजें होगा वो सारी चीजें मैं ये यहाँ डिस्कशन कर दे रहा हूँ, बता दे रहा हूँ, समझा दे रहा हूँ, ठीक है? समझ में आई बात या नहीं आई समझ में, है ना? चलो, तो आज का क्लास में हम लोग चर्चा करेंगे प्रकाश के परावर्तन के बारे में ही। कल हम लोगों ने प्रकाश के परावर्तन चैप्टर में प्रकाश के बारे में बहुत सारी चीजें समझा, बहुत सारे बिंदुओं पर हम लोगों ने कल चर्चा किया था। आज हम लोग इन बिंदुओं को समझेंगे। प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, प्रकाश प्रकाश के परावर्तन का नियम क्या होता है, उसके साथ साथ आपतित किरण, परावर्तित किरण, आपतन बिंदु, अभिलंब, आपतन कोण, परावर्तन कोण, प्रतिबिंब, वास्तविक और काल्पनिक प्रतिबिंब ये क्या होता है, इन सब के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। कल हम लोगों ने जो पढ़ा था उसका थोड़ा सा रिवीजन कर ले तो बड़ा अच्छा रहता है। क्या? हम्म, किससे पूछें? तो हम लोग का जाना पहचाना तंजिम बाबू से ही पूछ लेते हैं। कल हम लोगों ने पढ़ा था प्रकाश क्या होता है, बताना जरा।
ये सर।
अच्छा, मतलब दोबारा उसको समझने का प्रयास नहीं किया। हम्म, क्या झूठ बोल रहा है?
और ये प्रयास किया।
फिर कल बताया था ना कि अगर जो चीजें जिस दिन पढ़ाता हूँ उस दिन का उसी दिन अगर क्लियर नहीं किया तो बाबू क्या होगा, बोझ नहीं बन जाएगा?
बोझ बन जाएगा आगे जाकर।
हाँ, जो चीजें हम लोग 20 मिनट में, 25 मिनट में या फिर आधा घंटा एक घंटा में हम लोग क्लियर करते हैं, उस चीज को यदि तुम लोग आज आधा घंटा छोड़ देगा, कल आधा घंटा छोड़ देगा, इस तरह से क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा हो जाएगा।
सर आपको पता है?
तो बहुत ज्यादा जब हो जाएगा फिर कैसे करोगे? तब सोचोगे ये करेंगे ना वो करेंगे, ये करेंगे ना वो करेंगे, शॉर्टकट तरीका खोजोगे। हर बच्चों का ये अक्सर ये देखा गया है कि शुरुआत से तो पढ़ेंगे नहीं, शुरुआत से पढ़ेंगे नहीं, और जैसे जैसे एग्जाम नजदीक आएगी तब क्या करेंगे, यूट्यूब में जाएँगे और शॉर्टकट तरीका खोजेंगे कि कैसे साठ दिन में पढ़ के
M B M B topper
क्या हो जाए, topper बन जाए, कैसे तीस दिन में पढ़ के टॉपर बन जाए,
हमें एग्ज़ाम में तो दिखा जाएगा कि
यही ना। और कहेंगे कि हाँ इतना मेहनत करेंगे, इतना मेहनत करेंगे। अब देखो, एक वो पहलवान जो प्रैक्टिस करता है, हम्म? जो प्रैक्टिस करता है उसका पहलवानपना और जो प्रैक्टिस नहीं करता है, दोनों में कितना अंतर होगा? अगर दोनों को लड़ाई में झोंका जाए, कौन आगे आएगा?
पहले प्रैक्टिस
प्रैक्टिस जो करते हैं उसी का ना होगा। तो ठीक उसी तरह से एग्जाम में, एग्जाम को क्रैक तोड़ना है, एग्जाम को निकालना है, पास करना है, या कुछ भी तुमको टॉपर बनना है, तो उसके लिए कब से तैयारी करनी पड़ेगी? शुरुआत से ही करनी पड़ेगी। अब एग्जाम नजदीक आए फिर हम लोग शॉर्टकट तरीका खोजेंगे तो फिर नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए अभी से तैयारी रखो। तैयारी अगर रहा, तैयार है, प्रैक्टिस है, तो जब अवसर मिलेगा ना, फिर तो मौका खोजोगे, जहाँ मौका मिला निकल पड़ोगे। नहीं, अब तुम्हारे पास तैयारी होगा ही नहीं, तुम तैयारी में रहोगे ही नहीं, तो तुम्हारे पास जब मौका आएगा तो उसको छोड़ना पड़ेगा। नहीं छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारे पास तैयारी ही नहीं है। तो जिसकी तैयारी होगी उसी वही तो लेके जाएँगे। हम्म सो जो भी हो, लेकिन तैयारी हमेशा ही सही तरीके से करना है। जितना बताए उतना ही किया करो, लेकिन जरूर करो, ठीक है। कल हम लोगों ने प्रकाश के बारे में पढ़ा, बहुत सारी चीजें समझा, ठीक है। आज हम लोग इसमें पढ़ेंगे। तो प्रकाश का परावर्तन क्या होता है? प्रकाश इस पर पड़ता है, ठीक है, प्रकाश इस पर पड़ता है, पड़ने के बाद फिर जब ये मुड़ जाता है, क्या हो जाता है? मुड़ जाता है। सिंपल भाषा में जैसे एक, कोई परावर्तक सतह लेते हैं जिससे प्रकाश, अब यहाँ से परावर्तित किरण आएगा, प्रकाश डालेंगे और वो मुड़ के वापस निकल जाएगा। तो इसको हम लोग प्रकाश के आने से, ठीक है, किसी परावर्तक सतह, जैसे परावर्तक सतह समझ में आया, शीशा ले लो जिस पर चेहरा देखते हो, दर्पण होता है कि नहीं? दर्पण होता है ना जी, देखिए कि नहीं दर्पण?
देखे सर।
सरफराज नहीं देखा है? देखा है? चलो अच्छी बात है। तो दर्पण ले लेंगे, उसमें टॉर्च मार के देखना। तो टॉर्च मारेंगे, या बचपन में तो बहुत परेशान किया होगा किसी न किसी को, आँगन में ले लेता था, आँगन को ऐसे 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 करके उसके चेहरे में, उसके घर में ऐसे किए होगे नहीं बदमाशीपना बहुत किए हो ना?
किए सर हम बहुत किए सर।
हाँ, करना भी चाहिए। और छोटे के समय खेलोगे ना तो क्या जी,
जी सर नहीं खेले सर नहीं खेले।
बार बार फिर कल भी बोले थे कि खेल खेल में ही पढ़ाई बहुत सारी चीजें होता है।
खिलाइए यहाँ पता है।
लो अब मैं इसको खिलवाऊँगा, खेलने के समय तुमने खेला नहीं, अब मैं यहाँ खिलवाऊँगा। हाँ जरूर, अगर सिस्टम हो जाए तो जरूर खेलेंगे हम लोग भी। अब हम लोग के पास उतना सिस्टम है नहीं खेलने का, खेलने का सामान भी खरीदेंगे तो पैसा चाहिए कि नहीं जी? और उतना पैसा तो है नहीं ना अभी, है क्या? जब हो जाएगा फिर कर लेंगे। बहुत सारी चीजें खेलने को है। पढ़ाई को एज अ खेलने की तरह जब करोगे ना कि हाँ खेल रहे हैं, पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, तो भी बहुत सारी चीजें जानकारी प्राप्त करेंगे। चलो, तो परावर्तक सतह दर्पण को ले लेंगे, टॉर्च मारेंगे तो लाइट क्या होगा, उधर भागेगा, किरण आया है ना, परावर्तक सतह से टकराया और वापस मुड़ गया। तो प्रकाश के आने और वापस मुड़ जाने को ही हम लोग बोलते हैं प्रकाश का परावर्तन। क्या बोलते हैं? प्रकाश का परावर्तन। ठीक है, कोई दिक्कत? अब जो है प्रकाश का जो परावर्तन होता है, प्रकाश आया, ठीक है, आपतित हुआ, प्रकाश आया, उसके बाद ये जो मुड़ता है ना, वापस जो जाता है, तो ये कुछ नियम का पालन करता है, ये कुछ नियम का पालन करता है। उन्हीं नियमों को हम लोग बोलते हैं प्रकाश का परावर्तन का नियम, प्रकाश परावर्तन का नियम। कोई दिक्कत समझ में आया? नहीं आया? देखो हम लोग के तरह ये नहीं है, किसी नियम को हम लोग फॉलो करते करते मानते मानते उसको तोड़ देते हैं, तोड़ते हैं ना, लेकिन ये बेचारा बिल्कुल अपने नियम पर अडिग है, इसीलिए तो इसको पढ़ रहे हैं। जिन्होंने भी अपने नियम को नहीं तोड़ा है उन्हीं को पढ़ते हैं हम लोग। सिंपल भाषा में अगर समझेंगे तो क्या किसी महापुरुष के विषय में अगर हम लोग किसी बहुत बड़े व्यक्ति के बारे में जानते हैं, पढ़ते हैं, किताबों में पढ़, पढ़ते हैं, तो क्यों? क्योंकि उन्होंने अपना नियम नहीं तोड़ा है ना, उन्होंने जो चाहा उसको करके दिखाया। और हम जैसे नियम तोड़ने वाले कौन सा सक्सेस हो पाते हैं? पाते हैं क्या? नहीं हो पाते हैं। तो थोड़ा सा इस व्यू से अगर हम समझ लेंगे तो ये कभी अपना नियम को नहीं तोड़ता है। ठीक है, इनका कहते प्रकाश के परावर्तन का जो है दो ठो नियम है। कितना नियम? दो ठो नियम। उन नियम को लिखे, थोड़ा लिख देता हूँ, कभी कभी मार्कर भी भूल जाता हूँ मैं। पहला नियम जो है आपतित किरण,
आप
आपतित, आपतित किरण, उसके बाद ये परावर्तित किरण, परावर्तित किरण, आपतित किरण, परावर्तित किरण, ठीक है।
किरण
और आपतन बिंदु, ये जो बिंदु है, ठीक है, आपतन बिंदु, ठीक है, पर खींचा गया अभिलंब, खींचा गया अभिलंब एक ही तल पर होते हैं। ये पहला नियम है।
तल पर होते हैं।
हम्म, एक ही तल पर होते हैं, ये पहला नियम है। दूसरा नियम ये कहता है कि आपतन कोण, अब ये क्या है इसके डिस्टेंस आगे कर रहे हैं, ठीक है। आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। देखो, पहला नियम कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब, ये स, ये तीनों जो है, ये तीनों एक ही तल पर होते हैं। अब कहेंगे सर आपतित किरण क्या होता है, परावर्तित किरण क्या होता है, ये भी तो समझने वाली बात है, ठीक है। तो जो किरण परावर्तक सतह पर आती है, ठीक है, जो किरण आके परावर्तक सतह पे टकराती है ना, तो वो किरण हो गया आपतित किरण। इधर से किरण आया तो ये इस, इस किरण को क्या बोलेंगे, आपतित किरण। कोई दिक्कत? ठीक, ये हो गया हम लोग का आपतित किरण। उसके बाद टकरा के निकल जाना, वापस मुड़ जाना, ठीक है, आपतित किरण टकरा के जो मुड़ा, इसको हम लोग बोलेंगे परावर्तित किरण। क्या बोलेंगे? परावर्तित किरण बोलेंगे, ठीक है। अब जब ये परावर्तित, ये परावर्तित किरण हो गया, उसके बाद आपतित किरण जिस बिंदु पर परा ये ये परावर्तक सतह इस तरह से करने का मतलब है कि ये पॉलिश किया हुआ इधर इधर क्या है? पॉलिश किया हुआ और ये दर्पण है, शीशा। समझ रहे हो ना? शीशा को तो जो देखते हो तो एक तरफ़ पिछले तरफ़ क्या पॉलिश किया हुआ रहता ना?
हाँ।
पॉलिश अगर किया हुआ नहीं रहेगा तो क्या हो जाएगा? आर पार दिखाई पड़ेगा। ठीक है नहीं? तो जैसे ही पॉलिश कर दे तो फिर दर्पण की तरह काम करता है, दर्पण बन जाता है। तो इधर इस तरह से दिखाने का मतलब है कि ये क्या है? पॉलिश किया हुआ है। ठीक है? इधर ऊपर में दर्पण है। समझ में आया? शीशा कैसा है? जैसे ये इस तरह से है है कि नहीं?
अपना फेल अपना फेल देगा सर।
इसको हम ऐसे गिरा देंगे तो इस वाले हिस्से को देखोगे कि नहीं?
जी सर। नहीं हुआ।
यही देगा सर।
नहीं बना तो
क्या नहीं बना? अरे ऐसे समझो, सामने शीशा है, देख रहे हो शीशा को? दिखाई पड़ रहा है? अब इसको अगर ऐसे ऐसे कर दें, सॉरी, ऐसे अगर कर दें तो किसको देखोगे? इसी को ना देखोगे जी। तो इधर से मैं लाइट मारूँगा तो लाइट जैसे ही मारेंगे तो प्रकाश दिखाई पड़ेगा कि नहीं? हाँ जा रही है। उसके बाद ये जो मुड़ेगा वो भी दिखाई पड़ेगा, नहीं पड़ेगा क्या? अंधेरा में जब करेंगे तो दिखाई नहीं पड़ेगा? पड़ेगा कि नहीं जी? पड़ेगा कि नहीं?
जी सर। जी सर।
बोलता भी नहीं है, कैसा लड़का है जी? तुम लोग नहीं बोलोगे तो मुझे कैसे पढ़ाने में मजा आएगा? आप बोलोगे सर वीडियो बना रहे हैं तो बोलिए बकिए। हाँ वो अलग बात है। देखो हाँ एक बात है, यूट्यूबर की तरह पगला कोई नहीं होता। जो वीडियो बनाता है ना उसकी तरह पगला कोई नहीं होता, क्योंकि अपने अपने बोलेगा, सामने कुछ रहेगा ही नहीं। तो वैसा प्रैक्टिस हो जाएगा तो फिर मैं भी बोलूँगा पगला की तरह। नहीं तुम लोग क्लास नहीं आओगे फिर भी मैं बोलूँगा, फिर भी पढ़ाऊंगा, क्या दिक्कत है? लेकिन अभी तो अब तुम लोग सामने नहीं बोलोगे तो अच्छा लगेगा? उसी डर से इस माइक को लिया कि तुम लोग का आवाज उस समय तो बहुत ज्यादा बोलता था। अब जब बारी है थोड़ा क्लास में अगर चुपचाप रहोगे तो भी मजा नहीं ना आएगा।
आप साल क्या क्यों बोलते हैं? मैं सुना फिर वीडियो आप छोड़ेगा
हाँ देखो कैसा लड़का है जी तो। अब चुप हो जाओ, आगे चलते हैं। तो आप हाँ ये हो गया हम, तो ऐसे हम लोग देखेंगे ना, ठीक है, आया और वापस मुड़ गया, ठीक है। तो प्रकाश आया, ये हम लोग का आपतित किरण हुआ और ये निकल गया, परावर्तित किरण हो गया, ठीक है। तो आपतित किरण जिस बिंदु पर आपतित हुआ, जिस बिंदु पर टकरा, जिस बिंदु पर गिरा, वो हम लोग का हो गया आपतन बिंदु, आपतन बिंदु, ठीक है। उस बिंदु पर हम क्या डाल देंगे? अभिलंब डाल देंगे। अभिलंब, अभिलंब समझते हो? एक लंब 90 डिग्री पर एक ठो लाइन खींच देंगे।
नब्बे डिग्री तो जानती हो क्या? कई बार बताया हूँ।
जी सर एक सौ अस्सी डिग्री नब्बे डिग्री
यहाँ से ऐसे सीधा खड़ा करेंगे, इन दोनों के बीच में कितना होना चाहिए? नब्बे डिग्री। कितना? नब्बे डिग्री। जो नब्बे डिग्री होगा वो सीधा खड़ा होगा, ठीक है? समझ में आई बात? चलो, तो कहते हैं पहला नियम कहता है कि आपतित किरण, ठीक,
किरण।
परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर डाला गया ये अभिलंब तीनों एक ही बिंदु पर, एक ही समतल पर, एक ही तल पर स्थित होते हैं। तो एक ही जगह है ना, ऐसा तो नहीं है कि आपतित किरण यहाँ है और परावर्तित किरण यहाँ से निकला है, ऐसा है? ऐसा तो नहीं है। समझ में आई बात? तो पहला नियम कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब, डाला गया अभिलंब, ये तीनों ही एक तल पर होते हैं।
अभिलंब।
पहला नियम हो गया। दूसरा नियम कहता है आपतन कोण और परावर्तन कोण ये दोनों आपस में बराबर होते हैं। अब ये आपतन कोण क्या होता है? तो ये आपतित किरण, ठीक है, और अभिलंब, आपतित किरण और अभिलंब के बीच का जो कोण है उस कोण को बोलते हैं आपतन कोण। क्या बोलते हैं? आपतन कोण, ठीक है। तो कौन सा हुआ? ये वाला, ये वाला, ठीक है।
आपतित कौन?
इसको आई से भी दर्शाते हैं, ठीक है। उसके बाद परावर्त, हाँ, परावर्तन कोण, अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच का जो कोण है इसको बोलते हैं क्या? परावर्तन कोण। कौन सा कोण? परावर्तन कोण। कोण आई और कोण आर क्या होगा आपस में? बराबर होगा। क्या होगा? बराबर होगा। ये कौन कहता है? ये प्रकाश परावर्तन का नियम कहता है कि पहला नियम कहता है आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर खींचा गया जो अभिलंब है ये तीनों ही एक तल पर होते हैं। दूसरा नियम कहता है आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में क्या होते हैं? बराबर होते हैं। कोई दिक्कत? समझ में आई बात? नहीं आई बात? आई।
आगे सर।
कल का वाला पूरा समझ में आ गया था ना? कैसा लड़का सब जी?
समझ में आ गया लेकिन याद नहीं किया।
कोई नहीं याद
चलो आगे चलते हैं। तो इतना हो गया, ठीक है। और ये जो है ना, ये नियम, ये जो नियम है, ये सभी प्रकार के परावर्तक पृष्ठों के लिए लागू होता है, चाहे वो गोल हो चाहे वो समतल हो। समतल समझते हो?
नहीं सर।
समतल नहीं समझते? प्लेन समझते हो? प्लेन बड़ा दिक्कत बात है, क्या कहेंगे।
यस सर।
हिंदी समझते कम है और अंग्रेजी ज्यादा समझते हैं।
वही अंग्रेजी
समतल समझ में नहीं आया, लेकिन प्लेन समझ, समतल क्या जी?
संतरा मतलब
समतल मतलब प्लेन। अब प्लेन का मतलब समतल नहीं, समतल का मतलब प्लेन। तो हम लोग अंग्रेजी नहीं, हवाई जहाज वाला प्लेन नहीं,
प्लेन
समथल।
वो प्लेन। अब ये वाला जो है ऊपर खाबर नहीं होना, सपाट।
चपटा सर।
अरे अभी ये बोले रे।
क्या? सपाट। चलो इधर फिर तो सपाट, सपाट बिल्कुल समतल।
सपाट। समतल।
अब समझ में आया?
यस सर समझ में आ गया।
हाँ, चाहे वो समतल हो,
समतल हो।
समतल बोलो, सपाट बोलो, प्लेन बोलो। ये प्लेन है ना जी, इसमें ऊपर खाबर तो नहीं ना है, प्लेन है।
नहीं सर जी सर। जी सर।
तो चाहे वो समतल परावर्तक सतह हो, चाहे वो गोलीय हो। गोली, अच्छा, मोटरसाइकिल वाला शीशा में तो ज्यादा नहीं, बस का शीशा देखे हो?
जी सर।
देखे हो कि नहीं?
इतना बड़ा इतना इतना बड़ा होता है।
बस का शीशा देखे हो ना, या जीप कार वगैरह का, बोलेरो का, ध्यान दोगे थोड़ा सा मुड़ा हुआ होता है,
जी सर जी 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 रहता है सर।
आगे तरफ उभड़ा हुआ इस तरह से।
जी सर हाँ रहता है सर रहता है सर।
देखने के लिए सर चेहरा।
देखिए हो, ध्यान से दिए हो शीशा में?
हाँ रहता है। यस। अरे आप नहीं है सर ना।
सर बैक साइड देखते हैं सर।
हाँ हाँ, जिससे, जिसको पीछे देखते हैं, साइड में जो होता है, देखे हो?
जी सर देख।
ध्यान नहीं दिए हो?
देखिए सर।
थोड़ा सा इस तरह से मुड़ा होता है ये वाला जो है ना। अब जैसे ये वाला है तो इसको इस तरह से, इस तरह से होता है,
अरे ये सामने देख।
नहीं देखे हो?
सर देख रहे हैं सर आगे।
देखे हैं सर।
तो आज ही ध्यान दे देना, ठीक है, आज ही देख लेना, आज ही देख लेना।
अरे यार नहीं हो गया।
सर उसको होता है सर।
थोड़ा सा उभड़ा, थोड़ा सा क्या होता है, उभड़ा होता है। अभी पढ़ेंगे इसके बारे में आगे।
उसका स्विच होता है सर इधर घुमाने का इधर घुमाने का तो स्विच होता है सर। मतलब
समझे नहीं। शीशा थोड़ा थोड़ा ये।
शीशा जी, शीशा नहीं समझते हो? बाहर ड्राइवर के बाहर में नहीं रहता है लगा हुआ,
अच्छा सर।
नहीं देखते हो साइड मिरर?
देखिए सर।
अरे पीछे की तरफ़ देखते हैं रे ये
ड्राइवर जो पीछे देखता है कि कौन आ रहा है, नहीं आ रहा, कोई आ रहा है या नहीं आ रहा है, नहीं देखता पीछे वाला?
जी सर वही इसमें लगा हुआ रहता है सर साइड में सर।
हाँ साइड में,
जी सर।
गाड़ी का बाहर में।
हम्म, गाड़ी का बाहर में लगा हुआ रहता है, नहीं देखे हो?
जी सर।
उसको ध्यान से देखना, आज ही देख लेना जब नहीं देखे हो तो, ठीक है। तो थोड़ा सा वो जो है ना उभरा हुआ रहता है, उभर में ऊपर आगे उठा हुआ रहता है, तो उस वैसे दर्पण को हम लोग गोलीय दर्पण बोलेंगे। क्या बोलेंगे? गोलीय, गोल है ना, ठीक है। उसको कैसा दर्पण बोलेंगे?
से आ गया। नहीं सूझ आएगा ये आएगा।
चलो चुप हो जाओ।
हाँ ठीक है। तो कहाँ चला गया मार्कर?
नहीं देते हो।
वहाँ सर रख दिया सर। मार्कर सर।
तो ये जो है ना, चाहे वो समतल दर्पण हो या गोलीय दर्पण हो, किसी भी तरह का दर्पण होगा, ये सभी पर ये नियम लागू होता है, ठीक है। समझ आई बात? इसी के बारे में फिर आगे हम लोग भी पढ़ेंगे। आज, आज तो नहीं पढ़ पाएँगे, कल से शुरू, कल से आगे देखेंगे, फिर उसके बाद समझ में आ जाएगा, ठीक है।
भाई बंद कर।
यहां तक हो गया हम लोग का, ठीक है। अब देखो एक चीज, यदि हम लोग इस परावर्तित किरण को सीधा अगर डालें,
क्या होगा सर? सीधा क्या
लंब करके डालें, सीधा 90 डिग्री पर अगर छोड़ें तो क्या होगा? इसको सी-, इसको धीरे धीरे खड़ा करके यहाँ सीधा कर देंगे तो ये कोण बचेगा क्या?
नहीं सर खत्म हो जाए।
कोण नहीं बचने का मतलब क्या है?
क्या है zero degree.
0 डिग्री। क्या कोण का मान क्या हो जाएगा? 0 डिग्री। यानी आपतन कोण क्या हो जाएगा? 0 डिग्री। यदि हम लोग लंबवत, कैसा लंबवत, यानी लंब में यदि परावर्तित किरण को, आपतित किरण को रखें तो क्या हो जाएगा? आपतन कोण क्या हो जाएगा? 0 डिग्री हो जाएगा। आपतन कोण क्या हो जाएगा? 0 डिग्री, ठीक है। अब जब आपतन कोण 0 डिग्री हो जाएगा तो दूसरा नियम कहता है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों क्या होता है? बराबर होता है। तो फिर परावर्तन कोण क्या हो जाएगा?
बराबर हो जाएगा।
0 डिग्री ना हो जाएगा। ये जैसे ही यहां सटेगा तो ये भी यहां सट जाएगा।
जी सर।
कहने का ये मतलब है इधर से हम लाइट छोड़ेंगे तो लाइट फिर उसी ओर से निकल जाएगा, है कि नहीं? अगल बगल नहीं जाएगा बल्कि उसी ओर निकल जाएगा, भाग गया भाग जाएगा, है ना?
भाग गया भाग गया सर।
समझ में आई बात? कोई दिक्कत? उसके बाद हम देखेंगे तो कोण, आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर हो जाएगा, 0 हो जाएगा। यानी प्रकाश जिस ओर से आएगा उसी पथ में, उसी पथ में, जिस पथ से, जिस रास्ते से आया उसी रास्ते से चला जाएगा, ठीक है।
बस में।
और इसमें नहीं, इस तरह का में नहीं, जब आपतन कोण का मान कुछ हो यानी कि टेढ़ा आएगा तो वो इधर से जाएगा, जिस पथ से आया उस पथ में नहीं, उस ओर किसी ओर मुड़ जाएगा, ठीक। समझ आई बात? चलो आगे चलते हैं। अब हम लोग समझेंगे, इसके बाद आगे पढ़ाओ थोड़ा सा प्रतिबिंब के बारे में समझेंगे। किसके बारे में? प्रतिबिंब के बारे में। प्रतिबिंब क्या होता है? चलो दर्पण तो देखते हैं, क्या दिखाई देता है?
दर्पण।
शीशा देखते हो कि नहीं? अपना चेहरा देखते हो ना जी?
जी सर।
तो चेहरा क्या है?
फेस।
चेहरा फेस है। हाँ?
पता नहीं सर बोली क्या है?
क्या क्या सर?
अरे सामने अपना चित्र देखते हो कि नहीं?
हाँ सर।
हाँ, उसी को हम लोग प्रतिबिंब बोलते हैं। वो क्या है? प्रतिबिंब है।
इंग्लिश में बोलता है।
थोड़ा टाइम देखना कितना हुआ,
सर टाइम सर आठ दस हो गई सर।
देखो ध्यान से।
यस सर देखिए सर।
सर ज़्यादा नहीं है सर।
कित, कितना हुआ?
आठ दस हो गए सर। आठ दस।
तब तो बस इतना ही, बहुत ज्यादा हो गया।
सर हो जाएगा सर।
हम्म, हम्म, उधर क्लास छूट जाएगा मेरा फिर। तुमको क्या हड़बड़ी लगा है जी? हाँ?